दोस्तो सुजलोन अनर्जी के स्टॉक की बात करें तो आज हमने काफी दिन के बाद गिरावट देखें पिछले कुछ दिनों से लगातार पॉजिटीव प्लोजिंग हो रही थी लेकिन आज हमने तेजी पे ब्रेक लगता हो दिखाय दिया क्या यहां से बड़ी गिरावट हो अपने गिरवी शेरों को छुड़ा लिया मैनेजमेंट ने साथ में अगर आप देखें तो जो सबसे बड़ी बात है कि कंपनी ने अपने कर्ज से जंजाल से बाहर निकल चुकिया कंपनी डेट फ्री हो चुकी है ऐसे में क्या आने वाले समय यह एक बड़ा मल्टिवेगर बन सकता है समझने की कोसिस करेंगे इस वीडियो के माद्यम से लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आइक ओन दबा दीजिए ताकि जबी नयावडियो बने पहला नोडिफिकेशन आपको मिले वीडियो पसंद आए तो लाइक से जुरू किजिए चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त एस भी दवे और मारे अपने चैनल ऑनलाइन कमाई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो सबसे पहले बाजार की बात कर ले तो आज बी और इसका नतीज़ा हमने सुजलों में भी देखा यहां पर भी प्रॉफिट बॉकिंग आ गई तो स्टॉक की शुरूआत हुई 49.60 पर पॉइंट ही शुरूआत हुई फ्राइडे की क्लोजिंग 48.60 के आसपर थी लगबग एक रुपे उपर इसने शुरूआत की इंट्रा 18 संय पॉइड्यय फिर से 5पर्शृूआत की आसपर लगा लगा cost लेकिन दो फरेवरी को देखे तो इस्टॉक 48.60 के आसपास क्लोजिंग दिये जापे मात्र 0.80% की ही तेज़ी थी और लगबग आज उतनी ही गिरावटे इससे एक बात तो समझ में आ रहे है कि लगातर अपर सरकीट और लोड सरकीट का दौर रुका है जिससे आने बार इसम में इसके एसम लिष्ट में श्रेज और नीचा आने की समावना बन जाएगी अभी आप इसकी परफॉर्मस देखे तो इंट्राइडे का लोग 47.50 का लेकिन हाई 50 का है यानि अपने 52 का हाई क्योंकि इसका 52 का लोग देखे तो 6.95 का और हाई 50.60 का और आज भी 50 तक जाके आए तो कोई चिंता की बादनी स्टॉक मजबूत लग रहा है इस लेवल पे और एक बड़ी की तैजी के लिए तयार हो रहा है और टाइम लोरेंज इसकी 1.70 के और हाई 459 का है तो कोरणा काल में ये श्टॉर एक रुपे 70 परेसे तक आ गया था उस हिसाब से अगर किसी न अंडर वैली स्टॉक है आने वाले समें ये प्राइज बिल्कुल इसमें आते हुई दिखाई दे सकती है अब यहाँ पर वॉलिम देखे तो पीछले एक मैने पहले इसका 11 करोड का वॉलिम था 7 करोड की डिलेवर उठाए गी थी बदी पहले 18 करोड का वॉलिम था 9 करोड क तो इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस बार जो फाइनेशल रूसाइं 23 में अगरा आप देखे तो सोलर एनर्जी ना तो कमाल किया है सोलर एनर्जी की जो इस्टॉल कैपसिटी है वह काफी जादा बढ़ी आनि करीब 10 गिगावाट की इस्टॉल कैपसिटी एड़ हो चु तो मात्र 2.8 गिगावाट की इस्टॉल कैपसिटी बढ़ी है 2023 में तो फाइनेशल रूसाइं 23 ठीक नहीं रहा है वीन अनर्जी सेक्टर के लिए क्योंकि यह कोल बेस पाउर प्लान की कैपसिटी जब पीछे रह गया है क्योंकि जो कोल बेस पाउर प्लान की कैपसिटी बड़ा अच्विमेंट है लेकिन वीन एनर्जी सेक्टर में अभी भी बहुत सारी संभावन नेगेटिव बने तो इसके पीछे रिजन भी है सबसे जो बड़ी बात है कि सरकार ने पिछले जो नई बीडिंग प्रक्रिया लाई थी वो एक तरसे उससे काफी जो बड़े इ लेकिन जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां पर आ रही है कि जो इलेक्रिस्टी कंजम्सन बड़ा जिसका अनुमान लगाया गया है वो बहुत जादा है और इस वज़े से जो इंटरनेशनल एनर्जी अथर्टी ने जो रिपोर्ट जारी कि उसमें कहा गया है कि आने वाले भी सम्षे में थर्मल पर प्लांट के कंजम deg करना अकेला थर्मल पर प्लाण बहुत कम है अभी to Soamtس मय本फ से देखे तो ही स्टार के लिए चिंता जानक बात है कि आप देख सकते हो कि green energy sector में इतनी install capacity नहीं पाई गही है लेकिन सूजलोन energy खुद अपने लेवल पर देखे तो काफ़ अच्छा अच्छी हो कर रही है दूसरी company आई इसमें इतनी पीछे है लेकिन सूजलोन energy का कारूबार काफ़ी तेजी से बढ़ रहा है अब एक बड़ी update है जो तमिल लाडू से निकल क्या रही है तमिल लाडू green energy sector में बहुत बड़ा revolution लाने जा रहे है वह वहाँ की जो सरकार है वह अब चाती है कि आने वाले समय जो भी बिजली का इस्तेमाल हो वो green energy के मादिम से ही हो और इसलिए इन्होंने बड़ा फैसला किया यहाँ पे बिजली के मादिम से हो ऐसे में जो यह नई सबसरी एक कंपनी बनाईगी है वो कंपनी आने वाले समें तेजी से फोजल फिल्स की जगल लेगी और आने वाले समें जितने भी चेत्र में हो वहाँ पे इस्तामाल होगा वो green energy के मादिम से ही होगा यानि बहुत सारी अपोर्चनरी तमिल लाडू से निकल के है और तमिल लाडू के पास वो सारा पोटेंशल भी है कि वीड़ी सेक्टर में भी वहाँ पे निवेस की समावन तलासी जा सकती है काफी बढ़िया उनके पास एरिया है ऐसे में आने वाले समय सुझलों के लिए भी मौके है और यह जिस्त से फैसले लिए जारे अलग-लग स्टेट के हिसाब से clean energy को promote करने के लिए उसका फाइदा सुझलों को देखने को मिल सकता है अब सुझलों energy को लेके तो यहाँ पे TV18 पे जो CNBC आवाज कारिकरम के उपर अगर आप देखे तो उनके market expert सर्वेंदर जेन का कहना है कि stock 30 से 35 रुपे तक बहुत समय दरगा 10 से 12 साल लगए इस level को पार करने में लेकिन अब इस level पे आ चुका है और यहाँ पे टीक चुका है तो जल्दी आप एक अच्छी overall setup ठीक लग रहा है और यह 100 तक जा सकता है पर कब तक जाएगा यह कहना मुश्किल है लेकिन 100 जाने की संभावना बन चुकी है अब तो इसमें stop loss लगा के आप इसमें खरिदारी करके बने रहें दुसरी दर्ब देके तो चॉइस ब्रोकिंग के सुमीद बगड़ी आभी इसमें खरिदारी के सला दे रहें वो 45 का stop loss लगाने के का है और 55 का पहला target और 60 का second target देखने को मिल सकता है तो कुल मिला का वरोल खरिदारी की सला बन रही है अब यहाँ पर कुछ बड़ी डील के तरफ चलते हैं तो यहाँ पर सुब सुब आप देख सकते हो कि 9 बचकर 16 मिल पर 49.60 की प्राइस है 5,19,60 की एक बड़ी खरिदारी हुई फिर उसी समय 9 बचकर 16 मिल पर 49.65 की प्राइस है 9,45,60 की एक बड़ी खरिदारी और हुई फिर 9 बचकर 30 मिल पर 50 की प्राइस है 9,30,60 की एक बड़ी खरिदारी और हुई तो उसके बाद 9 बचकर 35 मिल पर 49.50 की प्राइस है यहाँ पर देख़ें कि 5,300,000 की एक बिक्वाली हुई उसके बाद 10 बचकर 29,000 पर 49.50 की प्राइस है 11,65,000 की एक सांदार खरिदारी हुई तो फिर 10 बचकर 32,000 पर 48.85 की प्राइस है 5,61,000 की प्राफिट बुकिंग हुई और फिर 10 बचकर 33,000 पर 48.70 की प्राइस है 5,87,000 की बिक्वाली और वी लेकि उसके बाद 10 बचकर 54,000 मिने पर 49.50 की प्राइस है 7,88,000 की एक बड़ी खरिदारी हुई फिर 11 बचकर 12 मिने पर 49.15 की प्राइस है 5,51,000 की बड़ी खरिदारी और वी उसके बाद 12 बचकर 50 मिने पर 49.50 की प्राइस है 6,22,000 की प्राइस है 6,22,000 की की फिर से एक विक्वाली हुई फिर दो बचकर 56 मिनार पर 47.80 की प्राइसे 546,000 की विक्वाली और हुई तो दिन में काफी इची खरीदार हुई तो लेकिन बाजार क्लोज होने के समय जिस तर से बड़े फंडाविस की विक्वाली हुई इससे यहां पर इस्टॉक के इंदर नहीं एक बार फिवर्ट लेवल को चेक ले तो यहां से कर गिराट होती तो 43 का पहला सपोर्ट है यह टूटा तो 39 तक श्टॉक जा सकता है गिरावट बढ़ी हुई तो 35 तक जाने की सम्भावन है यह तब ही पॉसिबल है जो बाज़ार में भरी गिरावट हो पॉसिटिव कोई भी इन्विश्मेंट करने से पहले अपने फाइननसल एडवाजर बढ़े ले या अपना खुद का रिसर्च करें क्यूंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल परपच के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेज रुकिजा और चैनल को कर दीजिए थैंकियो फ्रेंट